नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से स्वाथ आपके अपने यूट्यूब चानल इजनी बाया निल सर्में आज मैं आपके लिए लेकर हमारा डारक्शन का टॉपिक जो भी हमारे पास एक्जाम होते हैं पेपर होते हैं उनमें डारक्शन का कुश्चन जरूर पूछा जाता है डारक्शन में बैसिकले हमें पहले डारक्शन के बारे में पता होनों बहुत जरूरी है अब डारक्शन होती क्या है हमारे डारक्शन देखिए हमारे पास सबसे पहले जो डारक्शन ऊपर वाली होती है वो हमारे पास उत्तर दिशा होती है ठीक है और नीचे वाली हमारे हमारे पास क्या है जी साउथ डारक्शन हमारे पास इधर बात करें तो यह हमारे पास वेस्ट डारक्शन होती है और इधर वाली हमारे पास इस्ट डारक्शन होती है यानि अगर मैं बात करूं वेस्ट डारक्शन की तो वह हमारे पास होती है पश्चिम दिशा और अगर मैं बात करूं इस डारक्षन की तो हमारे पास होती है पूरो दिशाओं यह हमारे पास दिशाओं का इंट्रोडक्ट करेंगे चार हमारे पास आ गई यह जो हमारे पास इसको बोलते हैं नोर्थ इस डिर्ख यह जो हमारे पास दिशाओं को बोला जाता दक्षिन फूरोड दिशा गया बने यह जो अगले बपास निकल यह इसको हम बोलते होते हैं दक्षिन पस्चिम दिशा का बोलते होते हैं दक्षिन पस्चिम दिशा यानि साउथ वेस्ट डारक्षिन इसको बोला जाता है यह हमारे पास अगली जो डारक्षिन है इसको बोला जाता है हमारे पास उत्तर पस्चिम दिशा हमारे पास बोला जाता है यानि नोर्थ वेस्ट डारक्षन इसको बोला जाते हैं यह हमारे पास आठ दिशाएं हमारे पास है उन्हीं आठो आठो दिशाएं का होती है वैल होती है एक दिशा घूमती है तो दूसरी दिशा उसे के साथ घूमती रहती है यानि जब इनकी मोमेंट देंगे तो एक मोमेंट करेगी तो दूसरी राक दिशक दिशक्शन करेंगे उतने ही अपने यह सर्द मोमेंट देखी अब हमारे अधि टर्स में मेली कुष्ञ इस से तर्स में कैसे आते हैं हमारे पाइग चाहिते हैं और अब है टो किस मुं किश वे किस थिस आ में या लानि इस सा Kennyि अजिए पेशिक्श विच डारेक्शन विच डारेक्शन पेसिंग नाव यानि अब वो कुछ डारेक्शन को पेस कर रहा है दूसरा जो टाइप हम से पूचा जाता है वो यह पूचा जाता है यानि कितनी दूरी पर क्या बोला यानि कितनी दूरी पर कितनी दूरी पर तीसरा जो परसन हम से पूचा जाता है वो पूचा जाता है in which direction with respect to initial point वो सकता है with respect to initial position or with respect to final position तो पून्ट पून्स वह बliamo बसक्राइब तो किसके रिसपाइब कोशंघ पूचा गया इस यानि अब किसी दिसाय अब मुह किसी दिसाय में और यहां किस में तुल रम या फिर अंतिम से अंतिम बिन्दो से यह हमसे पूछा जाता है अब देखें हमारे पास जो मुह किसे दिसामें है यह हम इसा इंडिगरेशन देता है हमारे पास एरो क्या इंडिнуться करता है हमारे पास अरो यानी diligent का निशान बताता है जिस साइड तीर का निशान होगा उसी दिशान उसका मुझ होगा यानि कहने का मतलब मालो कोई व्यक्ति है वो पूरव दिशान में जा रहा है फिर बाएं और मुडां फिर दाएं और मुडां फिर दोबारा दाएं और मुडां तो ऐसे जिस साइड एरो होता जाए दूसरा जो परसन बोचा गया वो हमारे पास है जी यानि कितनी दूरी पर ये हमेशा हमें कम से कम दूरी निकालनी होती है कम से कम दूरी और ये कम से कम दूरी होती है वो फाइनल पॉइंट और इनिशल पॉइंट को मिलाने के बाद मिलती है कैसे final point initial point को मान लो एक वेक्ति है वो इधर गया फिर यहां गया फिर यहां गया फिर यहां गया तो यह हमारे पास यहां से जुरूए final हुआ यह वाला जो हमारे पास होता है यह डिस्टैंस हमें निकालना होता है वो कोई जरूर नहीं ऐसे जाकर यहां जाकर यहां भी रुख सकता है तो यह वाली दूरी हमें निकालना होती है यानि यह कम से कम दूरी कब मिलते हैं मुझे Light and Digital Point को मिलने के बाद Initial Point को पॉइंट को मिलाने के बाद वो कम से कम यानी minimum distance हमें निकालना होता है तोटकट वाला distance मुझे निकालना होता है minimum distance वा निकाले next वो हमारे पास जो है वो कहते in which direction with respect to initial of final point ठीक है तो यह हमारे पास दिसा पुछी है वो दूरी पुछी गए दिसा पुछी गई अब मालो हमारे पास एक वेक्ति यहां गया यहां गया फिर यहां गया अब यहां से सुरुआत किया था initial से पुछा तो बिल्कुल उसके सीद में है नीचे तरफ और नेचे तरफ कुछ सी दिशा होती है हमारे पास दक्षिण दिशा के हुई हमारे पास है अभी उनको questions को करेंगे तब आपको बढ़िया तरики से पहरी चाहिए तसे पहले question त Lord ै तसे पहला question जो हमें दिया गया है वो क्या बोलता वो कहता कि एक व्यक्ति एक व्यक्ति पूरों दिशा की और मुह करके खड़ा है मुह करके खड़ा है मुह करके क्या करा है खड़ा है वह वह पस्चिम दिशा में वह पस्चिम दिशा में वह पस्चिम दिशा में पस्चिम दिशा में पस्चिम दिशा की और पस्चिम दिशा की और मुड़ता है पश्यम दिशा के और मुड़ता है पिर वह है पिर वह है दाएं और दाएं और 135 डिग्री पर 135 डिग्री पर पिर बाएं और पिर बाएं और 90 डिग्री पर अंत में अंत में दाएं और 45 डिग्री से मुड़ जाता है परसन जो पूछा गया वो कहता है अब मुझ किस दिशा में हैं मुख किस दिशा में हैं अब मुख किस दिशा में हैं यह हमसे पूछा गया लेकिए ससे पहले व्यक्ति पूर और दिशा के और मुख करके कि खड़ा ऐसे किए भाइब पस्म दिशा के और मुड़ता है अब पस्म दिशा के और मुड़ता है मतलब पूरे के बिल्कुल अपोजी डारक्शन में इस साइड बूर गया जी अफेस उदर था लेकिन अब इदर हो गया उसका फेस यहां फेस आने के बाद उसने क्या किया दाइं और पैंट एक सो पैंटे डिगरी यानि दाइं कितना गुमा एक सो पैंटेस डिगरी पिर बाइं और है वो 90 डिगरी से गुमता है और अंत में दाइं और 45 डिगरी से मुड़ जाता है तोटल देखेंगे तोटल दाया मेरे पास कितना हुआ 180 डिग्री हो गया कुल निकाल लेंगे हम लोग कुल जो दाया है वो कितना डिग्री हो गया कुल दाय और कितने डिग्री हो गया हमारे पास 180 कुल बाया है वो 90 डिग्री से हमारे पास कुल वाइं और है वो नब्वे डिग्री शोगा डिफरेंस निकालने कितने डिग्री का बना अंतर निकालना है अंतर नब्वे डिग्री का यह ज्यादा क्या है ताएं तो एक ही बार बुड़ेगा दाएं और नब्वे डिग्री से पहले मुह यहां था फिर पस्च्चिम के इसने मतलब इðर कर लिया görünको कि यहाँ से दायां और और गुमाओं तो यह दायान और ऐसे 90 से यानी उपर कोंग से दिशा होती है। अद्ब दिशा होती है। तदिशा यह जाना अभी इसपा सेरह गा उच्टत दिशा कि और उषप सामुग है किया जास और अंत में दायों मूड़ जाता है तो देखा दो बार मुड़ा टोटल कितने डिग्री बना एक सोसी डिग्री बाया एक की बार मुड़ा था नबे डिग्री अंतर निकालना है अंतर नबे डिग्री काएगा ज्यादा क्या है दाया तो दाया और मुड़ेगा इधर फेस था इदर से दाया और ऐसे घुमेगा तो हम अपर की तरफ होगे और उपर की तरफ क्या होता है नेक्स्ट उम्हारे पास अगला जो हम से कुर्श्चन भोला गया है यह बोलता है एक व्यक्ति एक व्यक्ति दक्षण दिशा के ओर मूँकर के खड़ा है दक्षिन दिशा की और दक्षिन दिशा की और मूं करके खड़ा है मूं करके खड़ा है वह वह बाएं और वह बाएं और दोसब पत्चिस डिग्री फिर दाएं और फिर दाएं और एक्षो असी डिग्री फिर बाएं और फिर बाएं और पेंतालिस डिग्री फिर दाएं और पेंतालिस डिग्री और अंत में और पेंतालिस और अंत में दाएं और अंत में दाएं और मुढ जाता है दाय और 90 डिगरी से मुढ जाता है तो अब मुह किसे दिशा में पूछा है देखिए जो हमसे परसन पूछा जा उसका मतलब क्या है दक्षिन दिशा यानि नीचे तरफ उसका फेस हुआ तक्षिन दिशा यानि नीचे तरफ उसका वहे राएम और इस पर उन्होंने कहें दुबारा फेस नहीं किया अपरम लेने सुरू कर द invece कि यह प्यक्ते डिगरी से मुड़ा कि दा बिन और इक तो calculations इक saves अ फिर बाएति अ कि आसे लिगरी ऌड यह से अंत अब यहां से हमारे पास रजल्ट और आ है या बाया Thorby बाएं है वह कित्राव बन कुल बाई और मोडने से 270 डिगरी बनता है 225 और 45 270 बनता है कुल दाएं और मडाऊं तब भी मेरे पास कितना मोडता है 270 डिगरी अंतर निकालों तो जीरो डिगरी का अंतर हमारे पास आता है इस पार अंतर कुछ भी नहीं है अब अंतर कुछ भी नहीं है तो इसका मतलब यह वह उसने टरंग लिया ही नहीं जहां पहले फेस साथ वही फेस अभी है जहां पहले उसका फेस कहा था मुझ कहा था दक्षिन में अब भी उसका दक्षिन क्योरी हुए मतलब मुझे यहां पे कुछ नहीं करना था जस्त यहां पे यह चीज़े करने थी अब देखो अगर आप दायां बायां यूं मूडाओगे तो चीज़े साही हो जाएगे गलत लास्ट में देखो जीरो डिगरी आया कहीं तरह नहीं नही है कि शाम पॉषिम दुषा की और स्याम पॉषिम दुषा के और तीन किलमेटर चलने के बाद छलने के बाद दाय और दाएं और 135 डिग्री पर मुड़ जाता है 135 डिग्री पर मुड़ता है 135 डिग्री पर मुड़ता है फिर वह है चार किलोमेटर की दूरी तेह करता है है पिर के चार किलोमेटर की दूरी तेह करता है फिर 235 डिग्री से बाएं और मुड़ता है बाइं और मुड़ता है और पांस किलोमेटर की दूरी तेह करता है तो अब उसका मुझ है उसका मुझ हो मिए बढां से देखें ध्यान से बढ़े हैं पीर हमसे पूछा सी पहले कहते हैं पर्श्रीम दिश्रा पर चुंस ना सुरूब करता है Greg बात मैंने का पर्षन को पढ़िए और देखिए क्या चीज़ है हमसे कुछन पूचा गया मूँ किस दिशा मुझे किसी दिशा में जब भी आप से पर्षन पूचा जाता है मूँ की दिशा मेरी जब तक चेंज नहीं होगी जब तक मैं कहीं नहीं लेता मालो मुझे इस डारख्षन में जाना है तो कितना मर्जी चलो कोई फरक नहीं पढ़ने वाला लेकिन जैसे मैं तो मुझे फरक पड़ेगा मेरी दिशा चेंज हो गई यानि यहां कहने का मतलब क्या है आप किसी मर्जी दिशा में जाओ लेकिन फरक तब पड़ेगा जब आप कहीं न कहीं टर्न लोगे मैंने यहां पर टर्न लिया तो यानि जब यह मैं पास किलोमेटर दे रखी है इन किलोमेटर का कोई रोल नहीं है क्योंकि मुझे क्या कोई इस दिशाम से कितना मर्जी चलू मुझे कोई निक फरक पड़े है मेरा मुझे देर रहेगा तर्न लोगा तो मेरा फेस चेंज बजाएगा दाया 135 बना फिर हमारे पास क्या आया बाय और बाय और कितने डिगरी बना दो सो पक्चे डिगरी जादा क्या है यही था बस दो उर्त कुछ था ग利imy एक बार दाया मुड़ा और एक बार कितना मूड़ा बाय और मुड़ा और होड़कुछ मुड़ा घृ एक ऐक टरण लिए थे अंतरनिकाल मा कितने डिगरी चाया 90 छादा क्या है ज्यादा क्या हमारे पास बाय तो बाय अब देकिए प्वेस इधर ह है तो व्लाइं और होता है हमारा left side साइड हिदार तक राइब हो जाए Гाण नीचे कौन इसलसी दिशां होती है है न्हारे पास दक्शिन दीशा होती है यह इस और चक्शिन दिशां की रहे हैं कि एक कुश्चिन सुर्करते हा हमारे पास देखते हैं कि आमसे को समppen पुछाता है नेक्स्ट आ रहीं है बोला गया हमारे लिए कि महल 06 कि इध महन पूरों दिशा की और ऐसे पूरों दिशाकी और कि मुह करके खड़ा है कि मुहकर और झा है लो है यह ताई और नहीं नहीं ताइब टालिक डिरड़ी ना यह फिर बाएं और किट रएंप सोब्हें cage 1-65 डिग्री फिर दाय और कि दाहा ऑř आए और दोसव पत्ची डिग्री से मुड़ता है तो कहते अब उसका मुझ किस दिसामे अब उसका मुझ किस दिसामे है यह हमसे पूचा है पूरो दिसा की और मतलब हमारे पास यह अब कहते कि दाया और कितने डिग्री से गूना दाया और कितने डिग्री से ओमा लास्ट परसन वही मुझ किसी दिसां पूचा गया तो हमारा किलोमेटर का कोई रोल नहीं सिरफ टर्ण देखनी है टोटल दाया है वो कितना बनता है टोटल दाया फुल दाया बनता हमारे पास इन दोनों को जोड़ू तो 270 टोटल बाया है वो हमारे पास बनता एक सो पैंती डिग्स अंतर निकालों तो कितना है हमारे पास it ascender की जादा क्या हमारे पास दाइं और है ज़्यांता क्या हमारे पास धायों यानी कुल गाए और कितने लिज्माएक सो पैंती डिग्री सी फूपाचं़ लाइं डाया मतलब नीची त्रफ बनेंगा सो पैंती डिग्री से पहले टर्ण लेते हैं यूँ नवबे डिगरी कि अचुक है और पिंतालिष दिगरी और ले लो तो ऐसे डारख़न में हो जाेगा कि इधर हमारे पास ओर दिशा इधर हमारे पास पस्रिम दिसा या हमारे पास पास दिशा ऐड़ की तरह हमारे पास उत्तत थिश तो क्या बोलते इसी दिशा के रूस का मुद है और यह प्वेजे साच मेरे पास दक्षिन पर्षिन लिषा उन्सी आगर दक्षिन पर्श हो तरफ एंड्वनीस करांसर आपने हमारे पासं पर्सटिन पुश्यम डिशा हमारे पास यहां पर राइट आरंसरे बनेगा सिवार्ण कर दैजी नेक्स्थ अगले गुश्वर यहा पर ध्यान रखने वाली जब्हें हमारे पास दिशाओं की बात आएगी तो देखो मैंने यह छाल के बात मुली यह पूरव दिशा है और यह हमारे पास दक्षण विसा और यह उपर वालिंग उत्तत्र दिशा हो और यह वाली रे पास पस्ठ्यम डिशा कि देखिये इस लाइन पर ही रहेगा इससे थोड़ा सा भी नीचे आगा तो पुरू नहीं रहेगा, वह क्या रहेगा दक्षिन पुरू रहेगा, यहाँ दक्षिन अंधी लाइनी है अगर यहाँ आ आ गया, थोड़ा सह तोई दक्षिन पुर्व ही बन गया है, यानि यह complete portion इस लाइन से इस लाइन तक का दक्षिन पूरो है चाहिए वो ऐसे लाइन क्यों ना जाई उसको दक्षिन कभी नहीं बोलूगा दक्षिन पूरो सेम हरे कंडिशन बें यानि मालो कोई लाइन यू आगी तो इधर है ना तो उत्तर पूरो वहाए नेकी उत्तर दिशा है ठीक थोड़ा सा भी इधर है ना थोड़ा सा वीदर है उसको मैं उत्तर पस्चिम बोलूँगा अगरा अगर का है तो मह उसको क्या बोलता हूं उत्तर दिशा बोलता हूं उन्दी लाइन का बहुत पढ़ा हमारे पास उन्दी लाइन होगी तब हिसे हमारे पास इसका बनेगा मा unto आपर दिशा वही की नहुंग्यों रहेगें ड़ेकलus एब वह बोलते कि स्षित हैं वह घर से विध्यालय जाते समय है गर से विद्दालय जाते हमें है दो बार और ऑ दो बार बाएं आ और एक बार दाएं और मुड़ती है एक बार कहां दाएं और दाएं और मुड़ती है दाएं और मुड़ती है ठीक है वह विदाले वहना यहां लिकर। उसके विदान लिया का मूँ उसके विदान लिखता। उसके विदानले का मूँ उत्तर दिसा में खुलता है। उत्तरदिसार में कुलता है है कि इंग एक स्विजुंब और से निकलते समय kay गरसे निकलते समें किस दिशा में चली थी यह हमसे परसन पूछा गया किस दिशा में चली थी यह हमसे परसन पूछा गया देखे क्या बोला गया सीटा है घर से विधाले जाते समय दो बार बाएं और एक बार दाया और मुड़ती है विधाले का मुँ उत्तर दिशा के और खुलता है तो घर से विधाले निकलते समय उसका मुझ किसी दिशा में था देखे जब इस पर संकर मैं बात करूं तो हमारे पर ऐसा कुछ नहीं बनने वाला मुझी बना दो जिए मैंने विदालmore का मूह पर बना दी कि लेकिने विदालय का मुझ वह उत्तर देशाँ और उपर उपर क्यों इसका वू कूल दिए मैंने उपर के रुमों कोल दिया लेको जब वह घर से विदालिया गई घर से कहां गई विदालिया गई तो क्या हुआ दो बार बाएं और एक बार दाएं और मुड़े थी लेकिन अगर उसको विदालिया से घर बेजा जाएगा विदालिया से घर के तरह बेजा जाएगा तो वह दो दाएं और एक बाया मुड़ेगी दो दाएं और एक बार कहा मुड़ेगी बाया और मुड़ेगी देखिए उल्टा हो जाता है ना उल्टा हो जाता है घर से विदाले जाएगी तो दो बार बाया और एक दाया लेकिन विदाले से गर ज जब घर से निकलेगी तो इस दिसमें और ये वाले दिसमें आपDas इती पस्म्म दिसा बताइट आए ऩुजा के उसका क्या होगा लो जब मानलो कमारे पास यह पर एक मन में ऑटोट आया हमारे की चाहिए कि मैं नॅ मैं नुझालू एक WRzen फिर द्यान दे दिये यह हमारे पास आया उपर के और मैंने उत्व को उसका मुँ बच्राइगा क्या एक बार पांधा क्षाइग देखिए एक और क्या हमारे पास अब सोचने वाले ये बोला कि नहीं मैंने तो पहले बाएं और मोड़ ना यह थें कंद इस निकले पहला तरन verw या बाए और मुड़े पहला टरन लिए का मुड़े बाए और मुड़े फिर डाया एक दाया और दूसरा दाया एक हटी कि घर पर पुणच गए घर पर lleva tul पोणचे तो कहते हैं मुओ किसी दिशा कीवर है इधर मुओ हुए इधर कौन के दिशा है हमारे पास पस्सिम दिशा है य paran हर पार कैसा मट Yes turn loop बंता हमारे पास कौन सा है पस्सिम ही इसका अंसर आता है तो कभी भी इसका फ़र्क नहीं पड़ेगा कि पहले दाया लिया गया पहले बाया लिया गया बस हमारे पास दिशाव वही की वही हैं क्योंकि टर्न तभी मुह तभी है चेंज होगा जब वो टर्न साइड लेगा और टर्न हमारे पास सेम तर रही है तो मुह कभी चेंज नही हैं वो हम इसको नेक्स्ट वीडियो में करेंगे तब तक कि लिए जी बाई बाई टाटा टेक केर जी ठीक है